नमस्कार दोस्तो, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि M-Cita M टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, M-Cita M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और M-Cita M टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि M-Cita M टैब का कॉंबिनेशन होता है, M-Cita M टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सीटागलिप्तिन और मेटफोर्मिन होता है, जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो, तब डॉक्टर दो दवाओं के कॉंबिनेशन वाली M-Cita M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है, M-Cita M टैबलेट का उप्योगर टाइप 2 डाइबिटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है, M-Cita M टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वज़से किड्नी डैमेज हो सकती है, आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है, इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है. खाना खाने के दो घंटे बाद एक नोर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से कम होता है, खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से लेकर 200 के बीच में है, तो वह व्यक्ती परी डाइबिटिक स्टेज पर है. परी डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेविल को बिना दवाओं की मदद से नियंतरण में किया जा सकता है। परी डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेविल को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। मासपेशियों में दर्ध होना, मुग के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आदी साइड इफेक्ट्स M-Cita M-Tablet की वज़़ से हो सकते हैं। इसके अलावा M-Cita M-Tablet को शुगर कम करने की अन्य दवाओं के साथ लेने से शरीर का बलड शुगर लेविल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है। M-Cita M-Tablet की वज़़ से एलर्जिक रियेक्शन भी हो सकता है। यदि आपको M-Cita M-Tablet को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुह, गले, होठो या तवचा पर सूजन, तवचा पर खुजली, तवचा पर रैशिस या एकदम से बुखार होता है। तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। क्योंकि ये लक्षन एलर्जिक रियेक्शन के हो सकते हैं। और एलर्जिक रियेक्शन होने पर तुरंथ मेडिकल ट्रीटमेंट की आवशकता होती है। अब हम डिसकस करेंगे की एमसिता एम टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। के डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की एमसिता एम टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंतरण में करने के लिए आपको एमसिता एम टैबलेट के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइस करनी चाहिए। चिंता वतनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। Type 1 Diabetes होने पर, कोई Surgery होने पर, Diabetic Coma होने पर और Diabetic Ketosis होने पर M-Cita M Tablet को लेना recommended नहीं होता है। Blood sugar बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको M-Cita M Tablet को लेने के बाद खाने को skip नहीं करना चाहिए। और आपको M-Cita M Tablet को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए। Pregnant महिलाओं में blood sugar के level को नियंतरन में करने के लिए insulin को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए M-Cita M Tablet का सेवन करना recommended नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका M-Cita M Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।